हे एवरीवन, तो कैसे हैं आप सब? चलिए एक बात बताइए कि गलती से किए गए किसी एक्ट को ऑफेंस माना जाएगा या नहीं? सो, आज का हमारा ये केस बात करता है Mistake of Fact के बारे में। देखिए आज का ये केस है जिस कॉन्सेप्ट पर बेस्ड है वो कॉन्सेप्ट Indian Penal Code के under one of the most important concepts में से एक है। सो, हर एक चीज़ को ध्यान से समझेंगे, वीडियो पूरा देखिएगा। सो, सबसे पहले इस केस का नाम देख लीजिए, आप देख सकते हैं Chirangi vs State 1952। देखिए भले ही ये केस काफ़ी ज़्यादा पुराना है लेकिन ये केस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है Mistake of Fact के कॉन्सेप्ट के रिगार्डिंग। सो, कुछ फैक्ट्स डिस्कस कर लेते हैं इस केस के रिगार्डिंग। ये है चिरंजी जो कि इस केस में है एक्यूज्ड एंड एपिलेंट। दूसरे हैं गुडसाई जो कि चिरंजी के बेटे हैं और जो कि 12 साल के हैं, और तीसरे हैं खोतला जो कि चिरंजी के नेफ्यू हैं। सो बेसिकली चिरंजी अपने बेटे और नेफ्यू के साथ बस्तर डिस्ट्रिक्ट में रहते हैं। देखिए एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको पता होनी चाहिए कि चिरंजी जहाँ रहते हैं वहाँ अक्सर जंगली जानवरों का आना जाना लगा रहता है। सो एक दिन दोपहर में होता क्या है कि जो खोतला है यानी जो चिरंजी के नेफ्यू हैं वो फील्ड में काम करने के लिए घर से निकल जाते हैं, जबकि चिरंजी अपनी एक्स यानी अपनी कुल्हाड़ी लेकर अपने बेटे गुटसाई के साथ एक जगह जाने के लिए निकल पड़ते हैं जिस जगह का नाम है बुद्रा मेहता। चिरंजी अपने बेटे के साथ बुद्रा मेहता कुछ अलग तरह के पत्तों को ढूंढने के लिए जाते हैं जिन पत्तों का नाम होता है सियाड़ी लीव्स, मतलब कुछ अलग तरह की ये लीव्स होती हैं जिनकी खोज में निकल पड़ते हैं यहाँ चिरंजी और उनके बेटे गुडसाई। अभी तक तो यहाँ सारी चीज़ें ठीक ही चल रही होती हैं, लेकिन दिक्कत तब शुरू होती है जब खोतला शाम को घर आते हैं। खोतला घर आने के बाद कई बार गुटसाई को ढूंढते हैं लेकिन उन्हें गुटसाई कहीं नहीं मिलता। गुटसाई तो घर में नहीं होता, लेकिन खोतला एक और हैरान कर देने वाली चीज़ देखते हैं कि जो चिरंजी है वो सो रहे हैं और उन्हीं के पास उनकी कुल्हाड़ी रखी है जिस पे ब्लड स्टेन्स यानी खून के धब्बे लगे होते हैं। फिर क्या था, खोतला जल्दी से चिरंजी को नींद से जगाते हैं और पूछते हैं कि गुटसाई कहाँ है और ये आपकी कुल्हाड़ी पर खून क्यों लगा है। इसके रिप्लाई में चिरंजी आंसर देते हैं कि मुझे लगता है मैं पागल हो गया हूं क्योंकि मैंने अपने ही बेटे को कुल्हाड़ी से मार दिया ये समझ के कि वो मेरा बेटा नहीं बल्कि एक टाइगर था। देखिए जैसा कि आप सब जानते हैं कि वीडियो के शुरुआत में मैंने आपको ये बताया था कि जो चिरंजी हैं वो एक ऐसी जगह पर रहते हैं, उनका घर एक ऐसी जगह है जहाँ पे जंगली जानवरों का आना जाना लगा रहता है। तो यही चीज़ यहाँ हुई कि जो चिरंजी हैं उन्हें लगा कि उनके घर में कोई जानवर एंटर कर रहा है जो कि था इस केस में टाइगर, लेकिन वो जानवर टाइगर ना होके उनका खुद का बेटा घुटसाई था। देखिए वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमें कुछ टर्म्स अच्छे से समझनी होंगी जो कि है Mistake of Fact और Mistake of law. सबसे पहले बात करते हैं Mistake of Fact की। Mistake of Fact का सिंपल मीनिंग होता है कि कोई पर्सन करना कुछ और चाहता है लेकिन वो चीज़ों को गलत समझ के कर कुछ और देता है। बेसिकली जब फैक्ट के बिहाफ पर कोई मिस्टेक होती है उस चीज़ को यहाँ इंडिकेट करता है Mistake of Fact का कॉन्सेप्ट। फॉर एग्जाम्पल जैसा कि आपने देखा इस केस में चिरंजी ने अपने बेटे को टाइगर समझकर मार दिया। यहाँ चिरंजी मारना तो टाइगर को ही चाहता था लेकिन फैक्ट की मिस्टेक की वजह से उसने अपने ही बेटे पर अटैक कर दिया। देखिए Mistake of Fact का एक काफ़ी फेमस मैक्सिम भी है जो कि है Ignorantia facti doth excusat.
जिसका मीनिंग होता है इग्नोरेंस ऑफ फैक्ट एक्सक्यूजेबल है लॉ में, यानी कोई एक्ट अगर मिस्टेक ऑफ फैक्ट के चलते किया गया है तो वो एक्ट एक्सक्यूजेबल है और उस एक्ट को ऑफेंस नहीं माना जाएगा। लेकिन जैसा कि आप सब देख ही सकते हैं, अगर कोई एक्ट मिस्टेक ऑफ लॉ के चलते हुआ है तो वो एक्ट एक्सक्यूजेबल नहीं होगा। इसका लीगल मैक्सिम भी देख लीजिए जो कि है Ignorantia Juris Non Excusat, जिसका मीनिंग है कि लॉ की इग्नोरेंस एक्सक्यूजेबल नहीं है। चलिए मिस्टेक ऑफ लॉ के कॉन्सेप्ट को एक एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लीजिए एक पर्सन रेप कमिट कर देता है और वो कोर्ट के सामने ये कहता है कि भाई मुझे तो पता ही नहीं था कि रेप जैसा भी कोई ऑफेंस होता है, तो ये चीज़ एक्सक्यूजेबल कहीं से भी नहीं है। कल को तो कोई भी पर्सन कोई भी ऑफेंस कमिट कर देगा और वो कोर्ट के सामने खड़ा होकर ये कह देगा कि भाई मुझे तो पता ही नहीं था ये जो एक्ट मैंने किया है ये पनिशेबल है या ये ऑफेंस कंसिडर होगा। तो मिस्टेक ऑफ लॉ में की गई कोई भी चीज़ एक्सक्यूजेबल नहीं है। मिस्टेक ऑफ लॉ में की गई कोई भी चीज़ को ऑफेंस ही माना जाएगा। लेकिन मिस्टेक ऑफ फैक्ट की अगर हम बात करते हैं तो कोई भी ऐसा एक्ट जो मिस्टेक ऑफ फैक्ट में किया गया, जैसा कि हमने इस केस में देखा कि चिरंजी ने टाइगर समझ के अपने बेटे को मार दिया, तो ये चीज़ एक्सक्यूजेबल है क्योंकि यहाँ पे मिस्टेक ऑफ फैक्ट के चलते चीज़ें हो रही हैं। सो सेक्शन 79 भी इस केस में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, तो इसको भी समझ लेते हैं। Section 79 of Indian Penal Code बात करता है कि act done by a person justified और by mistake of fact believing himself justified by law, मतलब कोई भी एक्ट ऑफेंस नहीं होगा जो कि किया जा रहा है किसी पर्सन के द्वारा मिस्टेक ऑफ फैक्ट के चलते गुड फेथ में, और वो एक्ट जस्टिफाइड है बाय द लॉ। देखिए सेक्शन 79 सिंपली ये कहता है कि कोई भी एक्ट जो मिस्टेक ऑफ फैक्ट में किया जाएगा वो एक्ट ऑफेंस नहीं माना जाएगा। बस कंडीशन ये है यहाँ पे कि वो एक्ट जो किया जा रहा है वो मिस्टेक ऑफ फैक्ट में होना चाहिए, मिस्टेक ऑफ लॉ में नहीं। So finally honourable Supreme Court इस केस में अपना जजमेंट देते हुए ये कहते हैं कि डॉक्टर्स की सुपरविजन में किए गए एग्जामिनेशन से ये पता लगा है कि चिरंजी में किसी भी तरह की इंसैनिटी नहीं थी और ना ही वो अनसाउंड माइंडेड थे। ऑनरेबल Supreme Court ये चीज भी स्पेसिफाई करते हैं कि जब चिरंजी ने खुद के बेटे पर कुल्हाड़ी से अटैक किया था तो ये एक्ट ऑफेंस नहीं माना जाएगा क्योंकि ये मिस्टेक ऑफ फैक्ट के चलते किया गया है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि चिरंजी समझ रहे थे कि वहां एक टाइगर है, लेकिन वहां टाइगर की जगह उनका बेटा था। तीसरी स्टेटमेंट देते हुए ऑनरेबल एपेक्स कोर्ट ये कहते हैं कि चिरंजी का एक्ट एक्सक्यूजेबल है क्योंकि उन्होंने ये एक्ट मिस्टेक ऑफ फैक्ट में किया है। फोर्थ स्टेटमेंट में ऑनरेबल Supreme Court ये स्पेसिफाई करते हैं कि यहाँ कोई स्पेसिफिक रीजन नहीं है जो इस किलिंग को जस्टिफाई करे। और यहाँ ये भी देखने को मिलता है कि चिरंजी और घुटसाई में काफी अच्छे रिलेशंस थे और दोनों ही डिवोटेड थे towards each other. Fifth statement में ऑनरेबल Supreme Court ये कहते हैं कि एपिलेंट ने जो भी एक्ट किया था वो किया था डिल्यूजन में और एपिलेंट का टारगेट यहाँ टाइगर था, ना कि उनका खुद का बेटा। सो ऑनरेबल Supreme Court इस केस में अपना verdict सुनाते हुए ये कहते हैं कि एपिलेंट ने जो एक्ट किया है वो एक्ट प्रोटेक्टेड है under section 79 of Indian Penal Code और जो भी कन्विक्शन और सेंटेंस दिया गया था एपिलेंट को उसे सेट असाइड किया जाता है और चिरंजी को लिबर्टी ग्रांट की जाती है। सो, आज का ये केस हमारे लिए डिस्कस करना इसलिए भी इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि ये case section 79 of Indian Penal Code के स्कोप को हमारे सामने दिखाता है। सो, मुझे उम्मीद है आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। जिस इन्फॉर्मेशन को आप यहाँ गैदर करने आए होंगे वो आपको मिली होगी। Have a great day.